रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। जय श्री राम, जय बालाजी महाराज, Shree Shivay नमस्तुभ्यम। महादेव के ग्यारहवें रुद्रावतार हैं बालाजी महाराज और इस कलयुग में हमारे आसपास शक्तिपुंज के रूप में विराजमान है। कुछ ऐसे सरल से उपाय जो आपका भाग्य बदल देंगे, इस वीडियो में आपको जानने समझने को मिलेंगे। देर ना करते हुए आरंभ करते हैं। सबसे पहला सरल सा उपाय, आप सुबह से लेकर रात्रि तक कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय को भारी रोग मुक्ति के लिए, दुख दरिद्रता का नाश करने के लिए, शत्रु बाधा दूर करने के लिए उपाय को कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, मंगलवार के दिन कोई भी उपाय बहुत जल्दी फल देते हैं, क्योंकि यह अपने आप में चमत्कारी सप्ताह का सबसे महत्वपूर्ण दिन होता है। इस दिन शास्त्र प्रमाण कहता है, ज्योतिष में वर्णित है, लाल रंग के कपड़ों का आपको चुनाव करना चाहिए। यह चीज़ें मंगल ग्रह से संबंधित होती हैं। साथ ही इस दिन जो है लाल रंग की चीज़ों का उपाय दान करना भी बहुत सार्थक माना जाता है। तो आप सभी को क्या करना है, सबसे पहले आप सभी अगर मंदिर नहीं जा सकते कोई दिक्कत की बात नहीं है, घर पर भी इस उपाय को कर सकते हैं। आप सभी जो है जो भी पात्र ले रहे हैं ना, जो भी आप लोटा ले रहे हैं जल का, उसे घर के मटके से भर लीजिए। आप जो है उस जल के पात्र के अंदर लाल चंदन अगर आपके पास होता है ना, तो आप सभी ज़रूर से डाल दीजिए और साथ ही एक लाल फूल डाल दीजिए। यह बहुत अधिक प्रिय होते हैं हनुमान जी महाराज को भी और साथ ही महादेव को भी। Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहते हुए लाल चंदन और लाल फूल मिश्रित जल आप सभी को सबसे पहले गणेश जी महाराज, इस तरह से जो मैं हमेशा ही बताती हूँ आपको, गणेश जी महाराज, कार्तिकेय जी महाराज, माता रानी का हस्त कमल से समर्पित करते हुए माता अशोक सुंदरी से शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। यह उपाय दिव्य उपाय की तरह माना जाता है और मंगलवार के दिन इस उपाय को करने के अनगिनत लाखों लाभ कहे गए हैं। तो मंगलवार को तो कम से कम इस नियम को आप रोज बना लीजिए। बस यह उपाय हो गया। बात कर लेते हैं घर पर आप सभी प्रातःकाल और रात्रि को जो शाम के समय या दोनों समय जो है एक समय करते हैं तो भी सही है, ए दोनों समय करते हैं तो भी सही है, ठीक है। संकल्प के तहत कीजिएगा, लाभ होगा। आप संकल्प लें कि मैं ग्यारह जो है मंगलवार यह उपाय करूंगा या इक्कीस मंगलवार यह उपाय करूंगा, इस भावना से आप यह कार्य करें। जैसे संकल्प लेने की विधि क्या होती है, दाहिने हाथ में एक फूल और थोड़ा सा चावल ले लीजिए या गेहूं भी ले सकते हैं। अपना नाम गोत्र बोलें, बालाजी महाराज का स्मरण करें, महादेव का स्मरण करें, कहें कि बालाजी महाराज यह रोग मुक्ति के लिए मैं ये उपाय करने जा रहा हूँ या कर्ज मुक्ति के लिए यह करने जा रहा हूँ। जो भी आपके परेशानी है वह आप कहते हुए जो है नाम गोत्र बोले और चावल ज़मीन पर छोड़ दे। उसके बाद आप सभी दीप प्रज्वलित करें। किसी भी उपाय, मंत्र जाप, पूजा पाठ में दीपक लगाना जरूरी होता है। चाहे तो चौमुखा दीपक लगाएं, चाहे तो सामान्य दीपक लगाएं, अति उत्तम है। चौमुखा दीपक बहुत उत्तम माना जाता है रोग कर्ज मुक्ति के लिए। जब वह प्रज्वलित होता है तो आपको जो है दीपदान का फल प्रदान करता है। जब आटे का दीपक शांत हो जाता है, ठंडा हो जाता है तो चिड़िया, कबूतर, गौमाता उसे ग्रहण कर लेती है। तो अन्नदान का भी आपको फल प्राप्त होता है। तो विशेष सिद्धि खासतौर पर मंगलवार के दिन बालाजी महाराज के मंदिर में या घर पर दीपक लगा रहे हैं तो जो है आटे के दीपक का निर्माण करें, अति शुभ होगा। न कर पाने की स्थिति में सामान्य माटी का दीपक भी ले सकते हैं। चौमुखा दीपक धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष और चौहों दिशाओं से बालाजी महाराज हमारे जीवन की रक्षा करते हैं। इस भावना से आपको जो है चौमुखा लगाते हैं तो अति श्रेष्ठ होता है। अब न कर पाने की स्थिति में तो सामान्य दीपक भी देखिए सर्वोत्तम है ही, कोई दिक्कत की बात नहीं। उसमें डाल दीजिए लौंग का जोड़ा और दीप प्रज्वलित कर दीजिए। अब कौन से तेल का लगाना है? चाहे तो चमेली का तेल लगाएँ जो कि सर्वोत्तम माना जाता है। तिल्ली का तेल भी महादेव को अति प्रिय है, वह भी लगा सकते हैं। श्रीहरि महादेव के मन जो है रुद्रावतार को बहुत प्रिय है कहने का अर्थ है मंगलवार के दिन। चाहे तो घी का भी लगा सकते हैं, परंतु सबसे सुंदर चमेली का तेल इस दिन माना जाता है। दीप प्रज्वलित कर लिया, जल का लोटा रख लिया। अब इसके बाद जो है आप सभी को एक कुछ गुड़, चना, लड्डू इत्यादि भी रख लेना है। उसके बाद जो है आप सभी को इस महामंत्र की एक माला का घर पर सुबह या शाम जब भी आपको समय मिले जाप करना है। आप नौकरी के लिए, विवाह के लिए, रोग मुक्ति जो भी आपकी कामना है सभी के लिए कर सकते हैं। वह महामंत्र मैं हमेशा आपको बताती हूँ, अगर आपने नहीं किया है तो करके देखिएगा, लाभ निश्चित रूप से मिलना है। स्क्रीन पर भी दिया हुआ। तो मंत्र मेरे साथ आप सभी भी बोलिए, जो कि काफ़ी सरल है। ओम नमो हनुमते रुद्र अवताराय सर्व शत्रु संहराय सर्व रोग हराय सर्व वशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। यह मंत्र की आप संभव हो तो एक माला का जाप करें, आसन का चुनाव करें, उत्तर या पूर्व दिशा की ओर मुख करें। बहुत इसके लाभ है, अनगिनत लाभ है। मंगलवार के दिन तो चमत्कार की तरह है। एक माला नहीं कर सके तो कम से कम ग्यारह, इक्कीस या इक्यावन बार भी जरूर से करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। बालाजी महाराज यकीन मानिए शक्तिपुंज के रूप में हमारे आसपास विद्यमान है। जो भी भक्त उन्हें पुकार लेता है, उनका स्मरण कर लेता है, उनके नाम का अगर आप बालाजी महाराज के मंदिर में मंगलवार के दिन चोला चढ़वा देते हैं, पान अर्थात मीठे पान का भोग लगवा देते हैं, गुड़ चने का भोग लगा देते हैं, केले का भोग लगा देते हैं तो शुभ माना जाता है। कहीं नहीं जा सकते, कुछ भी नहीं कर सके तो घर पर सामान्य तौर पर बालाजी महाराज की मूर्ति प्रतिमा के सामने दीपक लगाएं और भोग लगाएं और हनुमान चालीसा का तो कम से कम आप पाठ करें ही, बहुत शुभ होगा। गुरुजी साथ ही यह मंगलवार के दिन खास उपाय बताते हैं बटकेश्वर महादेव का नाम लेके। बटकेश्वर महादेव का नाम कर्ज मुक्ति के लिए जाना जाता है, धन की परेशानी के लिए जाना जाता है। मंगलवार के दिन भारी धन की कमी हो रही है, कर्ज बढ़ रहा है तो बट वृक्ष के नीचे आप सभी को एक लौंग का जोड़ा लेकर और जल के पात्र में चाहें तो उसमें डालें, नहीं तो सामान्य हाथ में लेकर चले जाएँ। और बालाजी महाराज का ध्यान स्मरण करते हुए, बटकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए आप सभी को बट वृक्ष की जड़ में जो है जल समर्पित करना है और अपने कर्ज मुक्ति के लिए स्मरण करना है। ध्यान करते हुए इसे समर्पित कर देना है जल के पात्र के साथ लौंग का भोग। संभव हो तो बट वृक्ष के नीचे भी दीपक लगाएं। बटकेश्वर महादेव के नाम से बहुत शुभ माना जाता है। रोग दोष कष्ट में भी यह सहायक है। तो आप सभी को आवश्यक रूप से बटकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए यह सरल सा कार्य करना है, बहुत लाभ आपको होगा। हनुमान जी महाराज का दिन है, शक्तिपुंज का दिन है। आप सभी के जीवन में काफ़ी कर्ज बढ़ रहा है तो गुरुजी का यह उपाय भी आपने कई बार सुना होगा, जिसमें गुरुदेव कहते हैं मसूर की दाल आप सभी एक मुट्ठी ले लीजिए अपने हाथ की जो है हथेली में, और आप सभी विशेष रूप से ऋण मुक्तेश्वर महादेव का नाम स्मरण करें। ऋण मुक्तेश्वर महादेव, ऋण लोन हो रहा है, गाड़ी का लोन नहीं चुक रहा है, दुकान व्यापार कर्जा बढ़ रहा है, धन की कमी है और ऋण किसी न किसी स्वरूप में आप कहेंगे कि हमारे कोई धन की कमी नहीं है। शारीरिक कोई पीड़ा होती है ना तो पिछले जन्म का कुछ ऋण होता है, उसे जो है हम चुका रहे होते हैं। आपने यह बात सुनी होगी। तो कुछ ना दुख मिल रहा है, कुछ परेशानियां बन रही हैं, तो उसकी मुक्ति के लिए भी रोग बढ़ रहे हैं, तो आप मसूर की दाल एक मुट्ठी में ले लीजिए और ऋण मुक्तेश्वर महादेव का नाम लेकर शिवलिंग पर अगर आप मंगलवार के दिन पूरे दिन भर में जब भी आपको समय मिले समर्पित कर देते हैं ना, तो ऋण मुक्तेश्वर महादेव आपको सभी ऋणों से मुक्ति देते हैं, धन संपदा में वृद्धि करते हैं और जीवन में आने वाले सभी कष्ट काट देते हैं। करके देखिएगा, निश्चित ही भाग्य खुलेंगे और दुर्भाग्य आपका निश्चित ही दूर हो जाना है। कैसे लगे उपाय, कैसी लगी वीडियो बताइएगा जरूर। हनुमान जी महाराज के मंदिर में भी लाल फूल समर्पित करना, गुड़हल का फूल, और मंगलवार के दिन महादेव के शिवलिंग के ऊपर लाल फूल गुड़हल का भी समर्पित करना, माता रानी को चढ़ाना मंगल ग्रह की स्थिति कुंडली में मजबूत बनाकर दोष को काटने में सहायक होता है। हर हर महादेव।